हेलो स्टुडेंट स्वागत करुछी सुगा में काडेमी कु मोनी बेंकिंग एंड फाइनेंशाल मार्केट रहे पाड रहे में देखिवा टाइपस आप प्राइस इंडेसेस प्राइस इंडेक्स किते प्रकार रही ची फर्स्ट इस इंडेक्स में Lee को सब्सक्राइबंद प्रार चेए अंडेस कि न ला चैन। आपकेटे प्रइबूर्ट हूं में देखिवा देखिय। थाए दरव्यगुडी करो तो सही तिरे कंजीमर गुड्स मानंकु नहीं कि आमें देखी दाओ कि प्राइस केते चेंज है ची देट इस कंजीमर प्राइस इंडेक्स इट्स परपोस इस टु ट्राक चैंजेस इन दो कस्ट अब लेभिंग फोर डिफरेंट ग्रुप्स और बा काल का सीपी आः आमरगी जो रीटल लेबल रहीं जук skilled प्राइस करेग्स सहिए और प्राइस को नहीं कि आँए मתए प्राइड के आँज्यमर गुड्स को नहीं कि CPI find out करा जाए so CPI is equal to summation of P1W is divided by P0 into P0 into W W मना होजे कुट weight maybe quantity quantity को आमें weight ही साबरे नहीं पारिवा तो P1 होजे current year of price और P0 होजे base year of price जोट हमें construction of price index से देखी दिले तो current year of price is divided by base year of price को नहीं ले आमें देखी परिवागी एक्चुली चेंज किते ही जी ओके it is used in measuring inflation, adjusting wages, pensions and allowances तो इठी inflation measure करी बापाई CPI ब्यभाहर करा जाए ता सहीता जो आमारो government servant माने रही चंदी समान को गुटे dearness allowance दिया जे माना जो दरवरुद्धी भाता जोटा कही था हुआ में तो शेटा हुचिप dearness allowance तो एई inflation CPI को नहीं की ही तहास तिरह करा जाए ता सहीता पेंशन के ते बढ़ी बाक में बसेटा भी आमारे CPI को नहीं की ही डिसाइट करा जाए सो CPI होची बहुद बहुद इंपोटान कारणों इंफ्लास्टन आमोदे सरे एटाए यहीं मेजर होई थाए तो एट रिटेल लेबल रे कंजुमर गूर्ड्स माना को नहीं की ही CPI काल्कुलेट करा जाए नेक्स्ट होची हमारो WPI होल्सेल प्राइस इंडेक्स इट मेजर दी एवरेज चेंज इन होल्सेल प्राइस अप गूर्स टेडे इन बॉक बॉक अमांट बिफोर रीचिंग कंजुमर्स जो मू तीनो टी स्टेज का था को इतली प्रोडूसर रू डिरेक्ट अपर होल्सेल ब्राइस ऊंडेक्स इंडेक्स ट्रिटेफ्स अटन layer हो ताव रीचलर प्राइस न मुआ देश्रा इंफ्लाउस्टन पाईं किन्तु यह बे सीपीयाई व्यभार करा जोजुजुघ काभ्रेज एग्रिकल्चाराइटीर गूट्स इंडस्ट्राइल प्रोडक्स फुइल एड़ गूल्चार गूट्स को कभर करी थाएए इंडस्टिरल प्रोडक्स मानको प्याभार करू थी ले wholesale price index को आमादे सरो inflation को measure करीवा पाएं। The next one is producer's price index. It measures the average change in selling price received by domestic producer for their output. तो इटा पाखापाखी WPI सही ता समान, किन्तु PPI रे किछीटा service मध्या include होई थाएं। किन्तो WPI रे केबल और goods आमें नहीं थाएं। सर्विस नो थाएं। किन्तो इथरे किछीटी सर्विस आमें include करी थाएं। So WPI includes wholesale trade margin and excludes services. Service को exclude करी थाएं। But PPI is based on actual producer receive and can include some services. Uses It shows price changes from producer perspective helps forecast consumer inflation. यहाद बरा आमें producers level रे किते price रहुची तार किछ भली change होची ताको आमें measure करी पारिवा ता सही ता consumer inflation को आमें forecast करी पारिवा अगरु आमें predict करी पारिवा using producers price index. ता WPI सही ता पाका पाकी producer price index समान difference होची एथिरे service include रहुची. Then last one is GNP deflator. GNP deflator माने काण GNP GNP दी प्रकार नर्माली रही ची कुटेहला nominal GNP आगुटेहला real GNP Nominal GNP माने होची current year price को नहीं की जिते बुले हमें GNP calculate करूची. GNP माने होची gross national product जोट हमें macroeconomy सिर्फ पढ़ी चांती gross national product माने होची एकुटे देशरा citizen माने जहाँ भी सब द्रभ्य उत्पादना करूची तारा money value that is GNP real GNP माने होची base year price को नहीं की GNP calculate करीवा nominal GNP होची current year price को नहीं की जदी आमें GNP calculate को ले that is nominal GNP ताहले आमें पाई जिवा कि actually price के ते change हीची base year ठारू current year मध्यारे price के ते change हीची आमें जानी पारीवा so GNP deflator measures the overall level of prices for all final goods and services produced in the economy so GNP deflator is equal to nominal GNP is divided by real GNP into 100 it cover all goods and services in GDP GNP including investment goods government services export etc no fixed basket automatically reflect a change in composition of output तो इठी इंती fixed goods नहीं करना GNP रे total जेती भी production ही ची दे सरे सब को include करा जाए ताह सथी पाए एथरे अने कंजम्सान रोबा कंजमर गूर्ड्स की के बड़ा नेसेसरी गूर्स अमें दी की छी नहीं याथि सब्बू गूर्स सब्बूद गूर्स इंकलूड होई थाई तो nominal GNP और रियाल GNP रा जथी रेश्यो आमें नेजीवा तॉह ले सीठी आमें प्राइस चांज केते ही ची बेस यरू करेंड यर भी तरह आमें जानी पारिवा ते इस GNP डिफलाटर तो जी एन पी डिफलाटर यूज कई की भी आमें find out करी पारेवाग की price level केते changes आँ पूटर है छहामर cost of living index cost of living index काणा it measures the changes in cost required to maintain a certain standard of living for a particular group of people होगे the cost of living डियाम मैं मेजर करिए था हो कि जो कोस्ट किते चैंज ही जी अना अगरु किते खर्च थी लाए भी किते खर्च जाए जी देट इस एट इस रिलेटेट तो CPI CPI से तो यार लिंग रही ची CPI is a type of cost of living index but CLI cost of living index is more specific often calculated for occupational groups तो बेसिकरी CLI टा मनें उन्दी occupational group जिन्दी factory worker सेला कि agriculture लेवरर सेला तो सेमान कर पाई special calculate करा जे तो CPI और CLI भी देट डिफरेंस होजी CPI टा समस्तों का पाई हुए किन तो CLI जोटा के बोल और particular group पाई ही calculate करा जे बेसिकरी ये जो wage बढ़े हाँ पाई मजूरी बढ़े हाँ पाई calculate करा जे कि एक्चुली दौरदाम केते बढ़ी ची से इसाब रही wage बढ़ा जीवो जाकुम को ते लिए डियोर्नेस एलाइन्स तो डियोर्नेस एलाइन्स पाई है बेसिकरी government servant मन को पाई मुद्या एही CLI क बढ़े डिए इसे प्रेंस लाइए बस्पेशल को तो गूत गूप पाई काल्कुले चाहि कोरा जाए cost of living index so these are different types of price indexes ता इडिक लाष्रमए देखिले cpi wpi gnp deflatter wholesale price index okay cost of living index so that's all for this class thank you for watching this video झाल